Hello friends, welcome to my YouTube channel. और आज के वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं भारत के प्रमुख दर्रों को। यहाँ से अक्सर क्वेश्चन बनता है तो हम इन्हीं को आज देखने वाले हैं। तो चलिए बिना देर किए शुरू करेंगे आज का वीडियो। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और सर्वप्रथम हम यहाँ पर देखेंगे कि दर्रे होते क्या हैं। तो पहाड़ों के बीच की जगह को कहते हैं दर्रे, यानी जो पहाड़ हैं उनके बीच से जो निकट जाता है उसको कहते हैं दर्रा। ये प्राकृतिक मार्ग होता है जिनसे होकर पहाड़ों को पार किया जाता है, यानी पहाड़ों को पार करने का जो रास्ता कहलाता है वो है दर्रा। दर्रों को दो भागों में बांटा जा सकता है भारतीय दर्रों को। तो प्रथम की बात करें तो हिमालय के पर्वतीय राज्यों के दर्रे, जिसमें एक आता है केंद्र शासित प्रदेश जो कि जम्मू कश्मीर है, यानी हिमालय के पर्वतीय राज्यों के, और एक जम्मू कश्मीर के। तो कौन कौन से हैं? तो केंद्र शासित तो हो गया जम्मू कश्मीर। राज्यों की बात करें हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश और मणिपुर। और प्रायद्वीपीय भारत के राज्यों में पाए जाने वाले दर्रे कौन कौन से हैं जो कि पाए जाते हैं केरल और महाराष्ट्र, दो राज्यों में पाए जाते हैं। तो ये टोटल कितने राज्य हो गए? सात राज्यों में दर्रे पाए जाते हैं और एक केंद्र शासित प्रदेश में। तो हम उन्हीं को डिस्कस करने वाले हैं कि पूछ लिए जाते हैं जम्मू कश्मीर में कौन सा दर्रा है या कौन सा नहीं है। हिमाचल प्रदेश के पूछे जाते हैं, तो इनको हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले। सर्वप्रथम देखेंगे जम्मू कश्मीर के दर्रों की बात करेंगे तो प्रथम दर्रा है काराकोरम, जो कि सबसे ऊंचा दर्रा है, जिसकी ऊंचाई जो है पाँच हज़ार छः सौ चौवन मीटर है। यह पाक के कब्जे वाले कश्मीर और चीन को जोड़ता है। तो इसका कार्य क्या है, किस किस के बीच रास्ता बनाता है ये काराकोरम दर्रा? तो पाक के कब्जे वाले कश्मीर और चीन को ये जोड़ता है। जोजिला दर्रे की बात करें, यहाँ से क्वेश्चन दो तरह के तीन तरह के बन जाते हैं कि कौन सा दर्रा कहाँ स्थित है और ये किस कहाँ से कहाँ तक है और ये किसको कहाँ तक जोड़ता है। जोजिला दर्रा की बात करेंगे तो कश्मीर घाटी को लेह से जोड़ता है ये। जोजिला दर्रा क्या करता है? कश्मीर घाटी को लेह से जोड़ता है। और ये जोजिला दर्रा कौन सी पर्वत श्रेणी में आता है? तो जास्कर पर्वत श्रेणी में आता है। और काराकोरम दर्रे की बात करेंगे तो ये काराकोरम पर्वत श्रेणी में ही आता है। पीर पंजाल दर्रे की बात करेंगे तो इसकी ऊंचाई नहीं पूछी जाती है। पीर पंजाल ये ध्यान रखना है, पीर पंजाल दर्रा कहाँ पर स्थित है? तो ये जम्मू कश्मीर में स्थित है। पुलगांव से कोठी जाने का रास्ता प्राप्त प्रदान करता है ये। तो ये इतना इम्पोर्टेंट नहीं है, इतना ध्यान रखिए पीर पंजाल दर्रा कहाँ पर है, जम्मू कश्मीर में। बनिहाल दर्रे की बात करेंगे तो ये पीर पंजाल श्रेणी में आता है।
बनिहाल दर्रे से इम्पोर्टेंट बनता है क्वेश्चन कि जम्मू और श्रीनगर को जोड़ता है कौन सा दर्रा? बनिहाल दर्रा। और जो जवाहर जवाहर सुरंग है वो किस दर्रे में बनी हुई है? तो वो बनिहाल दर्रे में बनी हुई है। ये दोनों ही याद रखने हैं, वेरी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन बनता है। इसके अतिरिक्त ध्यान रखने हैं कि जम्मू कश्मीर में कौन से दर्रे हैं। हमने चार दर्रे देख चुके हैं, यहाँ पर हम पांचवा दर्रा देखेंगे, बुर्जिला दर्रा, जिसकी ऊंचाई नहीं पूछी जाती है, ध्यान रख सकते हैं, लेकिन इकतालीस सौ मीटर है ये, जो कि वेरी इंपॉर्टेंट है कि श्रीनगर को गिलगित से जोड़ता है। कौन सा जोड़ता है श्रीनगर को गिलगित से? तो वो है बुर्जिला दर्रा। जम्मू कश्मीर के दर्रों को याद करने की ट्रिक बनाई है मैंने, अगर आपको सही लगे तो आप इसको ऐसे भी याद रख सकते हैं कि पीर जो कार्य करा तो बुर्जिल बनी। पीर है, ठीक है, पीर है, तो पीर ने जो कार्य किया, यानी पीर ने कार्य किया तो बुर्जिल बनी, यानी कोई बुर्ज बना, बुर्जिल बनी। तो ऐसे ध्यान रख सकते हैं, पीर ने जो कार्य करा तो बुर्जिल बनी। पीर से पीर पंजाल, जोजिला दर्रा, काराकोरम दर्रा, बुर्जिल दर्रा और बनिहाल दर्रा। तो ये किसके हैं? जम्मू कश्मीर के। तो ऐसे ध्यान रख सकते हैं, जम्मू में पीर ने जो कार्य करा तो बुर्जिल बनी। इसके बाद हम देखेंगे हिमाचल प्रदेश के प्रमुख दर्रों को, जिसमें तीन दर्रे आते हैं, बारालाचा, सिप सिपकिला दर्रा और रोहतांग दर्रा। ये तीनों दर्रे याद रखने हैं। क्वेश्चन सीधे से बनता है कि सिपकिला दर्रा कहाँ पर स्थित है, तो ये हिमाचल प्रदेश में स्थित है। बारालाचा की बात करें तो ये जास्कर श्रेणी में पड़ता है और ये मंडी और लेह को जोड़ता है। और सिपकिला दर्रे की बात करें तो ये शिमला को तिब्बत से जोड़ता है। वेरी इंपॉर्टेंट है, आया हुआ क्वेश्चन है, ध्यान रखिए कि शिमला को तिब्बत से कौन सा दर्रा जोड़ता है, तो वो है सिपकिला दर्रा। और सतलुज नदी जो है इसी दर्रे के पास से गुजर निकलती है, गुजरती है इसी के पास से। कौन सा दर्रे के पास से? सिपकिला दर्रे के। इसके बाद हम देखेंगे रोहतांग दर्रे की विशेषता। तो ये पीर पंजाल श्रेणी में पड़ता है। पूछ लिया जाता है कि कौन सी श्रेणी में पड़ते हैं, तो ये पीर पंजाल श्रेणी में पड़ता है। और ये मना मनाली और लेह को जोड़ता है। कौन सा? रोहतांग दर्रा। अगर हिमाचल प्रदेश के दर्रों को आप ट्रिक के माध्यम से याद करना चाहते हैं तो ऐसे याद रख सकते हैं कि रोहतास बारह सिप हिमाचल प्रदेश से लाया। रोहतास लड़के का नाम है, बारह ये से याद रख लिए, बारह यानी बारह कितनी? बारह सीप, सीप जानते ही हैं आप कि रोहतास जो है ना बारह सीप कहाँ से लाया है? हिमाचल प्रदेश घूमने गया था तो वहाँ से लाया है। तो रोहतास बारह सीप हिमाचल से लेकर आया। रोहतास दर्रा, बारालाचा, सिपकिला, और ये कहाँ पर स्थित है? हिमाचल प्रदेश में। नेक्स्ट उत्तराखंड की बात करेंगे तो यहाँ पर भी तीन दर्रे पाए जाते हैं, लिपुलेख दर्रा, माना दर्रा और नीति दर्रा।
इसकी विशेषताओं की बात करें तो माना दर्रा से क्वेश्चन आ जाता है कि कैलाश मानसरोवर यात्रा के लिए जब ये यात्री जाते हैं तो कौन सा दर्रा हेल्पफुल है, तो माना दर्रा है, यानी यात्रा के लिए सुगम है माना दर्रा। और उत्तराखंड को तिब्बत से जोड़ता है कौन सा दर्रा, तो वो नीति दर्रा जोड़ता है। तो उत्तराखंड के तीन दर्रे हमने देखे। अब हम ट्रिक देखेंगे, अगर आप ट्रिक यूज करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। लिपु मान नीति और उतर, यानी लिपु जो है ना, कुछ भी मान सकते हैं, लड़का है या लड़की है। लिपु जो है ना कहीं पर चढ़ा हुआ है, यानी हाई ऊंचे स्थान पर बैठा हुआ है, तो कह रहा है कि लिपु मान नीति मेरी और उतर जा नीचे। ठीक है, लिपु मान नीति, नीति को मान जा और उतर जा नीचे। लिपुलेख दर्रा, माना दर्रा और नीति दर्रा कहाँ पर है? उत्तर से उत्तराखंड में है ये। उत्तर प्रदेश ध्यान में रखिए, उत्तराखंड में है ये। लिपु मान नीति और उतर नीचे। ठीक है, आगे बात करेंगे हम सिक्किम के दर्रों की, जिसमें नाथुला दर्रा इम्पोर्टेंट है। यहाँ से बहुत बार क्वेश्चन बनता है। तो नाथुला दर्रा कहाँ पर है? वो है सिक्किम में। सिक्किम में दो दर्रे हैं, नाथू और जलेप। ये ला को दर्रा ही कहा जाता है सिक्किम में, तो ये ध्यान रखिए। नाथू ला यानी दर्रा है ये, और जेलेप ला ये कहाँ के दर्रे हैं? तो सिक्किम के हैं। तो आप इसको ऐसे याद रख सकते हैं, सिक्किम, सिक्किम का पीछे का कम को निकाल लीजिए कि नाथू कम जलेबी खा, जलेबी कम खा नाथू। तो ऐसे याद रख सकते हैं आप इजी तरीके से। यानी किसको कहा जा रहा है? नाथू को कहा जा रहा है कि जलेबी कम खा। ठीक है, तो नाथुला दर्रा और जलेबी यानी जलेब दर्रा कम से सिक्किम में है ये दोनों दर्रे। तो नाथुला दर्रा की बात करेंगे तो यह सिक्किम को चुंबी घाटी से जोड़ता है। ध्यान रखना है, यहाँ से क्वेश्चन बनता है, चुंबी घाटी से कौन सा दर्रा जोड़ता है, तो वो नाथुला दर्रा जोड़ता है। सामरिक महत्व बहुत है इसका। अक्सर भारत और चीन इसी इसी क्षेत्र से व्यापार भी बहुत ज़्यादा होता है और सामरिक दृष्टि से भी बहुत महत्वपूर्ण है। अगर सिक्किम को हटा दिया जाए तो हमारा जो भारत है इस पूर्वोत्तर भारत से कट जाएगा बिल्कुल ही। तो आप सामरिक महत्व देख सकते हैं इसका, सिक्किम, ठीक है, चीन से लगा हुआ है बिल्कुल ही। तो यहाँ से अगर सिक्किम को हटा दिया जाए तो ये आप अपना जो भारत का पूर्वोत्तर भाग है बिल्कुल ही ख़त्म हो जाएगा, यानी अपना ये जो इंडिया है पूरा किससे कट जाएगा? पूर्वोत्तर भारत से कट जाएगा। तो सामरिक दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है सिक्किम।
और जब भारत चीन युद्ध हुआ था उन्नीस सौ बासठ में, उस समय इसको बंद कर दिया गया था। 2006 में इसको पुनः से शुरू कर दिया गया। तो बहुत ही सामरिक महत्व है सिक्किम का, यानी सिक्किम के नाथुला दर्रे का। ये ध्यान रखना है नाथुला दर्रे का। और यहीं से 80 प्रतिशत व्यापार भी भारत करता है चीन के साथ। तो नाथुला दर्रा से बहुत बार क्वेश्चन बनता है, कहाँ पर है नाथुला दर्रा, तो वो है सिक्किम में। जलेपला दर्रे की बात करेंगे, ये भी कहाँ पर है, सिक्किम है। जलेपला दर्रा जो है सिक्किम व भूटान को जोड़ता है। तो सिक्किम और भूटान को कौन सा दर्रा जोड़ता है, तो वो है जलेपला। इसका निर्माण जो है तीस्ता नदी पर हुआ है जलेपला दर्रे का। तो आप ट्रिक के माध्यम से याद रख सकते हैं, मैंने बता दिया पहले ही। सिक्किम, सिक्किम का क्या निकालना है अपने को, कम, ठीक है, कम, कम खानी है, क्या खानी है कम, जलेबी। तो जलेबी से याद रखेंगे जलेपा। जलेबी कम खानी है किसको, नाथू को, यानी नाथुला दर्रा। कम खानी है जलेबी किसको, नाथू को। तो ज, जलेपा और नाथुला दर्रा कहाँ पर है, सिक्किम में। तो यही ट्रिक है, कैसे भी याद रख सकते हैं आप। अरुणाचल प्रदेश के दर्रों को ध्यान दीजिए। अब तीन दर्रे हैं इसमें भी, बोमडिला, याग्याप और दीफू दर्रा। बोमडिला की बात करें तो तवांग व तिब्बत को जोड़ता है बोमडिला दर्रा। और तवांग में बौद्ध मठ है जो कि बहुत ही प्रसिद्ध बौद्ध मठ है तवांग में। कहाँ पर, तवांग में। और तवांग को तिब्बत से जोड़ता है कौन सा दर्रा, बोमडिला दर्रा। तो ध्यान रखना है बोमडिला दर्रा, यांग्याप दर्रा और दीफू दर्रा का कहाँ पर स्थित है, तो ये अरुणाचल प्रदेश में स्थित हैं। यांग्याप के दर्रे की बात करें तो भारत और तिब्बत की सीमा पर है ये यांग्याप दर्रा, और ब्रह्मपुत्र नदी इसी के पास से प्रवेश करती है। यांग्याप दर्रे के पास से कौन सी नदी प्रवेश करती है, तो वो है ब्रह्मपुत्र नदी। दीफू दर्रे की बात करेंगे तो ये अरुणाचल प्रदेश व म्यांमार के बॉर्डर पर स्थित है। दीफू दर्रा कहाँ पर स्थित है, अरुणाचल प्रदेश और म्यांमार के बॉर्डर पर स्थित है ये। तो इनको याद रखने हैं इन दर्रों को। तो ये थोड़ा हिंट दे देती हूँ मैं आपको यहाँ पर, अगर आप उस हिंट से इनको याद रखना चाहें तो याद रख सकते हैं। तो आप जानते हैं सभी अरुणाचल प्रदेश बड़ा विवादित क्षेत्र है। कौन मानता है, चीन मानता है कि ये मेरा है, इसीलिए विवादित है भारत और चीन के बीच ये। तो चीन क्या कर रहा है, किसके लिए कर रहा है, अरुणाचल प्रदेश के लिए। तो हर समय राग राग अलापता रहता है, अलापता रहता है, ऐसा निकाल लीजिए। तो यांग्याप यानी अलापता रहता है राग।
और, और बातों से एक तरह से बम गिराता रहता है कि अरुणाचल प्रदेश मेरा है, मेरा है, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। लेकिन हमारे इंडियन भी क्या है, फूंक मार देते हैं इसके, किसके, चीन के। तो अरुणाचल प्रदेश को लेकर चीन क्या करता, क्या करता रहता है, अलापता रहता है। तो अलापते से याद रखेंगे याग्याप, और राग अलापता रहता है और एक तरह से बातों के बम गिराता रहता है। बॉम यानी बॉम डिल्ला अरुणाचल प्रदेश में है, अरुणाचल प्रदेश पर ये राग अलाप रहा है ये। और हम क्या करते हैं, एक तरह से फूक मार देते हैं, फूक फूक यानी दीफू दर्रा कहाँ पर है, ये अरुणाचल प्रदेश में है। मणिपुर दर्रे को देखेंगे, इसमें मणिपुर में एक दर्रा है तुजू दर्रा, जो कि इम्फाल को म्यांमार से जोड़ता है। तीजू दर्रे की क्या विशेषता है, इम्फाल को म्यांमार से जोड़ता है तुजू दर्रा, जो कि कहाँ पर है, मणिपुर में। तो तीजू दर्रे को ऐसे याद रख सकते हैं कि मणि में मणि, नागमणि, ठीक है, मणि में क्या है, तेज है, मणि में क्या है, तेज, तेज से याद रखिए तूजू दर्रा कहाँ पर है, मणि में है, यानी मणिपुर में। प्रायद्वीपीय भारत में आ जाते हैं, जिनमें दर्रों की बात करें तो महाराष्ट्र और केरल में दर्रे हैं, महाराष्ट्र और केरल, ठीक है, केरल में दो हैं। तो हम यहाँ पर सर्वप्रथम देखेंगे महाराष्ट्र के, जिसमें थाल घाट दर्रा है जो मुंबई और नासिक को जोड़ता है। मुंबई और नासिक को कौन सा दर्रा जोड़ता है, क्वेश्चन बनता है, तो थाल घाट दर्रा जोड़ता है उसको। भोर घाट दर्रे की बात करें तो मुंबई को पुणे तथा चेन्नई से जोड़ता है। भोर घाट क्या कर रहा है, मुंबई को पुणे तथा चेन्नई से जोड़ता है। और एन एच आठ जो राजमार्ग है मुंबई चेन्नई इसी दर्रे से होकर जाता है। ये ध्यान रखिए। महाराष्ट्र में दर्रे देखें हमने कौन कौन से हैं, थाल घाट और भोर घाट। कई बार क्रम पूछ लिया जाता है कि थाल घाट भोर घाट कौन सा पहले आएगा, आड़े टेढ़े लिख दिए जाते हैं। तो मैं आपको बता दूं, महाराष्ट्र हो गया ऊपर, ठीक है, उसके बाद आता है केरल। तो महाराष्ट्र में कौन से हैं, पहले पड़ता है थाल घाट, फिर पड़ता है पाल घाट, सॉरी भोर घाट, और केरल में पड़ते हैं पाल घाट और सेनकोटा। दो दर्रे पड़ते हैं केरल में और महाराष्ट्र में ये पड़ते हैं थाल घाट भोर घाट। यहीं से क्वेश्चन बनते हैं, तो इनको ध्यान रखिए, क्रम से पूछ लिए जाते हैं कि पहले कौन सा ऊपर पाल लिख देगा या भोर लिख देगा। तो ऐसे क्रम है थाल, भोर, पाल और सेनकोटा। ये महाराष्ट्र में थाल घाट भोर घाट पड़ते हैं, पाल घाट पड़ता है केरल में। तो महाराष्ट्र के दर्रों को आप ऐसे याद रख सकते हैं कि थाल ला, ठीक है, महा बड़ा थाल ला भोर हो गई है, चलो खाना खाएंगे। महा यानी बड़ा थाल ला भोर हो गई है। केरल के दर्रों की बात करेंगे तो पालघाट दर्रा और सेनकोटा दर्रा पड़ते हैं केरल में। और पालघाट दर्रे की बात करें तो ये कोझिकोड यानी केरल व कोयम्बटूर तमिलनाडु को जोड़ता है। क्वेश्चन बनता है, वेरी इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखिए। पालघाट दर्रा का कार्य क्या है? तो ये कोझिकोड और कोयम्बटूर को जोड़ता है। और बात करें सेनकोटा दर्रा की तो ये इलायची पहाड़ियों के पास पड़ता है सेनकोटा दर्रा। इलायची पहाड़ियों को कोर्डेमम या कोर्दामोम हिल्स भी कहते हैं, ये भी ध्यान रखिए, पूछे जाते हैं ये ये क्वेश्चन भी। इलायची पहाड़ियाँ कहाँ पर पड़ती हैं? तो ये पड़ती हैं केरल में। बात करें हम पालघाट की बात करें, कंप्लीट नहीं हुआ था हमारा। अन्नामलाई और नीलगिरी के पहाड़ियों के बीच स्थित है कौन सा? पालघाट दर्रा, जो कि केरल में है। तो पालघाट दर्रे की बातें देखी हमने, केरल और तमिलनाडु को जोड़ता है पालघाट और अन्नामलाई व नीलगिरी की पहाड़ियों के बीच स्थित है पालघाट। सेनकोटा दर्रे की बात देखी हमने, इलायची पहाड़ियों के पास पड़ता है ये और केरल और तमिलनाडु को आपस में जोड़ता है। केरल का तिरुवनंतपुरम और तमिलनाडु के मदुरै को जोड़ता है कौन सा दर्रा? सेनकोटा दर्रा, जो कि केरल में पड़ता है। तो यहाँ पर हमारे दर्रों का टॉपिक है ये कंप्लीट हुआ है। यहाँ से अक्सर क्वेश्चन बनते हैं, तो आप अगर इसको ट्रिक के माध्यम से याद करना चाहें तो वो भी याद रख सकते हैं। मैंने आपको बीच बीच में ट्रिक भी बताई है, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको ज़रूर ध्यान कर रख लीजिएगा। यहाँ से अक्सर क्वेश्चन बनते हैं। तो अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और इसी प्रकार के आपको वीडियो चाहिए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में एक बार फिर से मिलेंगे, तब तक धन्यवाद।